मम्मी का न मेरा फ़ोटो बताया था, जो मेन मेरी सिस्टर थी उनका भी फ़ोटो बताया था, उन सिस्टर के लिए बोला था कि ये तो मेरा ही फ़ोटो है न मम्मी का फ़ोटो देखते ही वो रोने लग गई।
नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। राजस्थान से एक बेहद ही अजीबोगरीब वाकया सामने आया है, जहां पर पुनर्जन्म का एक मामला सामने आया है। राजस्थान के राजसमंद में एक 4 साल की बच्ची ने अपने पुनर्जन्म को लेकर जो दावे किए वे बेहद चौंकाने वाले हैं। बच्ची की बातों से मां-बाप से लेकर रिश्तेदार और गांव वाले सब चकित हैं। मासूम ने पिछले जन्म की जो बातें और किस्से कही वे मौके पर जाकर पता करने से सच बाहर आया है। हमारी टीम ने जब उनके परिजनों से बात की तो उन्होंने क्या कहा, आप खुद ही सुन लीजिए।
मैं पंकज पालीवाल पिपलांत्री का रहने वाला हूँ और मैं जब उस लड़की से मिला था तब वो बहुत खुश थी और मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि ऐसा होता है, लेकिन उससे मिलके मैं भी खुश था कि ये अच्छा है। जब मैं वहाँ गया था तो वो घबरा गई थी कि हम पाँच सात जने थे तो वहाँ बोल नहीं पाई वो, लेकिन मैं मम्मी का न मेरा फ़ोटो बताया था, जो मेन मेरी सिस्टर थी उनका भी फ़ोटो बताया था, उन सिस्टर के लिए बोला था कि ये तो मेरा ही फ़ोटो है न मम्मी का फ़ोटो देखते ही वो रोने लग गई। गांव आई थी तब तो उसने कुछ ऐसा बोला नहीं था कि या जो वो बताए थे कि यहाँ मेरा फूल है वो इशारों से उंगली से बताए थे।
पहली जिंदगी में उसकी मौत कब और कैसे हुई बच्ची ये सब जानती है। बच्ची के जवाब और दावे से पूरा परिवार सन्न रह जाता है। मां दुर्गा के बार-बार पूछने पर बच्ची किंजल कहती है कि उसके मां बाप और भाई समेत पूरा परिवार पिपलांत्री में ही रहता है। वह 9 साल पहले जल गई थी। इस हादसे में उसकी मौत हो गई और एम्बुलेंस यहां छोड़कर चली गई थी। दुर्गा ने यह बात बच्ची के पिता रतन सिंह को बताई और बच्ची को मंदिर और थान पर ले गए। उसे डॉक्टरों को भी दिखाया और बच्ची को और अब बच्ची को कोई समस्या नहीं है। बच्ची सामान्य थी, बस वे बार-बार अपने पहले जन्म के परिवार से मिलने की जिद कर रही थी। बच्ची के अनुसार उसके परिवार में उसके 2 भाई बहन हैं, माँ बाप हैं, पापा ट्रैक्टर चलाते हैं और जो उसका परिवार है, पीहर है, वो पीपलांत्री और ससुराल ओडन में है। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए इन खबर के साथ।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।